आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Divine Music में। आज मैं आपको dhruv tarey ki katha बताऊंगी जो Vishnu Puran में उल्लेखित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार मनु और शतरूपा संसार के प्रथम स्त्री और पुरुष थे, जिनकी उत्पत्ति ब्रह्मा जी ने की थी। मनु को स्वयंभू मनु के नाम से भी जाना जाता है और ब्रह्मा जी के पुत्र के तौर पर भी जाना जाता है। मनु और शतरूपा के विवाह से दोनों को दो पुत्रों की प्राप्ति हुई, जिनका नाम प्रियव्रत और उत्तनपाद था। उन दोनों के बड़े होने पर प्रियव्रत का विवाह विश्वकर्मा की पुत्री बृहस्पति के साथ हुआ और वहीं दूसरी ओर उत्तनपाद का विवाह सुनीति और सुरुचि से हुआ। मनु और शतरूपा के पुत्र प्रियव्रत को बृहस्पति से दस पुत्रों की प्राप्ति हुई। वहीं दूसरी ओर उत्तनपाद को सुनीति से dhruv और सुरुचि से उत्तम नाम के पुत्रों की प्राप्ति हुई। अब मैं आपको बालक dhruv की पौराणिक कथा सुनाऊंगी। राजा उत्तनपाद अपनी प्रथम रानी सुनीति से बहुत प्रेम करते थे, लेकिन कई वर्षों तक दोनों के कोई संतान नहीं हुई। इसलिए राजा ने अपनी प्रथम रानी सुनीति के समझाने पर सुरुचि नामक कन्या से दूसरा विवाह कर लिया। जब राजा की दूसरी पत्नी सुरुचि को महल में आकर उनकी प्रथम पत्नी के बारे में पता चला, तब उन्होंने राजा से पहले अपनी पहली पत्नी को महल से बाहर निकालने के लिए कहा, जिसका राजा ने विरोध किया। पर यह सुनकर उनकी पहली रानी सुनीति ने खुद ही राजमहल त्याग दिया और वन में चली गई। कुछ समय पश्चात राजा उत्तनपाद जब शिकार के लिए वन में जाते हैं, वह गंभीर रूप से घायल और अचेत हो जाते हैं। जब ये बात रानी सुनीति को पता चली तो वह जंगल में जाकर राजा उत्तनपाद को अपनी कुटिया में ले आई और उनका उपचार करने लगी। घायल अवस्था के कारण राजा कई दिनों तक अपनी पहली पत्नी सुनीति के साथ रहे। उस दौरान उनकी रानी सुनीति गर्भवती हो जाती हैं और उन्हें पुत्र रतन के रूप में बालक dhruv की प्राप्ति होती है। बालक dhruv के पैदा होने के बाद भी राजा उत्तनपाद की पहली पत्नी सुनीति ने उन्हें इस संबंध के में बहुत समय बाद तक कुछ नहीं बताया, लेकिन जब राजा उत्तनपाद को इस बात का पता चला तब उन्होंने रानी सुनीति से कहा महल में आने का आग्रह किया, लेकिन वह महल में जाने का आग्रह ठुकरा देती हैं। वो dhruv को कभी-कभी महल भेज दिया करती थी, लेकिन रानी सुरुचि को dhruv से बहुत घृणा थी। एक दिन रानी सुनीति का पुत्र dhruv अपने पिता की गोद में बैठकर खेल रहा था। तभी रानी सुरुचि वहां आ जाती हैं और बालक dhruv को राजा उत्तनपाद की गोद में खेलते देख उसका मन ईर्ष्या से जल उठता है और वह बहुत क्रोधित होती हैं। उसने फौरन झपट कर बालक dhruv को राजा उत्तनपाद की गोद से खींच लिया और अपने पुत्र उत्तम को उनकी गोद में बिठा दिया और बालक dhruv से कहा कि तू मेरी कोख से उत्पन्न नहीं हुआ है, इसलिए तुझे इनकी गोद में या राज सिंहासन पर बैठने का कोई अधिकार नहीं है। अपनी सौतेली माँ के इस व्यवहार पर बेचारे मात्र पाँच वर्ष के अबोध बालक dhruv को बहुत दुख हुआ और वो वहां से चले जाते हैं और महल से अपनी माँ सुनीति के पास पहुंच जाते हैं।
महल में अपनी सौतेली माँ रानी सुरुचि द्वारा किए गए इस दुर्व्यवहार से दुखी होकर बालक dhruv महल छोड़कर अपनी माता रानी सुनीति के पास आश्रम वापस आ जाते हैं और उन्हें अपने साथ हुई सारी घटनाक्रम की जानकारी देते हैं। इसके बाद उनकी माताजी उनको समझाती हैं कि अगर कोई आपको बुरा कहे तो उसके बदले में उसे बुरा मत कहो, नहीं तो ऐसा करने से तुम्हारी ही हानि होगी। उनकी माताजी ने ही उन्हें समझाया कि अगर वे अपने पिता की गोद में सम्मान से बैठना चाहते हैं तो पहले भगवान विष्णु की उपासना करें। वो जगत के पिता और पालनहार हैं, उनको अपना सहारा बनाओ। माँ की वो बातें बालक dhruv के मन को छू जाती हैं। वह सभी मोह त्याग कर भगवान की भक्ति के लिए निकल पड़ते हैं। जब बालक dhruv अपनी माता द्वारा समझाने पर भगवान की तपस्या करने के लिए घर से निकले, तब वह यमुना तट पर स्नान के लिए रुकते हैं। तब वहां उनकी भेंट ऋषि नारद मुनि से होती है, जो उस बालक को बहुत समझाने की कोशिश करते हैं, पर आखिरकार एक बालक के संकल्प के आगे ऋषि नारद मुनि हार जाते हैं और उन्हें ऋषि नारद मुनि भगवान की भक्ति की विधि विषय में बताते हैं और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र dhruv को दीक्षा के रूप में देते हैं। इसके बाद बालक dhruv भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए रात दिन कई महीनों तक कभी जल में तो कभी एक उंगली पर खड़े रहकर ऋषि नारद मुनि द्वारा दिए गए मंत्र का जाप करते हैं। तपस्या करते हुए बालक dhruv को अनेक प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, मगर वे अपने संकल्प पर अडिग रहते हैं। उनका मनोबल कभी भी विचलित नहीं हुआ। धीरे धीरे उनके तप का तेज तीनों लोकों में फैलने लगा और भगवान विष्णु का बैकुंठ भी बालक dhruv द्वारा लगातार किए गए मंत्रों उच्चारण से गूंजने लगा, जिसके कारण भगवान विष्णु भी अपनी योग निद्रा से उठ गए। जब भगवान विष्णु ने अपनी योग निद्रा त्याग कर बालक dhruv को इस अवस्था में तप करते देखा, तो वह उस बालक की तपस्या से नारायण अत्यंत प्रसन्न हुए और उस अबोध बालक को दर्शन देते हुए बोले कि हे राजकुमार, तुम्हारी समस्त इच्छाएं पूर्ण होंगी। तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न होकर मैं तुम्हें यह लोक प्रदान कर रहा हूँ, जिसके चारों ओर ज्योतिष चक्र घूमता है। इस लोक का नाम तुम्हारे नाम पर ही होगा, अर्थात dhruv लोक के नाम से जाना जाएगा। तुम इस लोक में छत्तीस सहस्त्र वर्ष तक शासन करोगे और तुम ऐसे ऐश्वर्य का भोग करके अंत में मेरे लोक को प्राप्त होगे। और भगवान के इस वरदान के पश्चात dhruv एक तारे के रूप में परिवर्तित हो गए। बोलो विष्णु भगवान की जय, बोलो dhruv tarey ki जय। धन्यवाद।